Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Jindal steel and power limited की ओर से दिसंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले गाइस कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को हम लोग कवर करेंगे और नंबर्स की बात करें तो करोड़ में दिए गए हैं। इनकम में 11,736 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 12,282 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 12,469.5 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों के इनकम में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 9809 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 10,897.5 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 11,028.7 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year की देखिए इनकम डाउन, लेकिन एक्सपेंसेस बहुत कम है, उसका कारण प्रॉफिट में इंप्रूव किया है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 1926.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1384 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 1440.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट 1929.9 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1390 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर 518 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 19.21 रुपीज का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया। तो गाइस कंपनी का इनकम में थोड़ा सा इंपैक्ट पड़ा है, गिरावट देखने को मिला, बट प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है, जो कि अराउंड प्रॉफिट जो 272% का ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम बात करेंगे स्टैंड अलोन फाइनेंशियल रिजल्ट्स का, इनकम है 11,545 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 12,107 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 11,841 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 9551.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 10,582 करोड़ का और दिसंबर 22 क्वार्टर में 10,475 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस भी डिक्रीज किया और दिसंबर 22 क्वार्टर में 7252 करोड़ का एक्सेप्शनल आइटम्स में लॉस भी हुआ था। इस बार ऐसा कुछ नहीं हुआ, इसके कारण प्रॉफिट 1993.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1525.5 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 5886 करोड़ का लॉस है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज है, ईयर ऑन ईयर में भी इंक्रीज करता हुआ नजर आ रहा है। नेट प्रॉफिट 1483.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 1108 करोड़ का, दिसंबर 22 क्वार्टर में 1412 करोड़ का लॉस है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 14.78 रुपीज का, quarter on quarter year on year दोनों में यहाँ पे देखिएगा तो इंक्रीज किया। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए ना तो एवरेज, चाहे वो स्टैंड अलोन हो या कंसोलिडेटेड, क्योंकि income quarter on quarter year on year दोनों में डाउन है, बट प्रॉफिट में इंप्रूव किया है। तो हम लोग जो है वीडियो कहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।